हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका EducaTion Adda 99 पे। दोस्तों यहाँ पर फीमेल सुपरवाइज़र की, यहाँ पर पर्यवेक्षक की खुली सीधी भर्ती एवं परिसीमित सीधी भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन यहाँ पर आज से प्रारंभ किया जा रहा है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे इसका ऑनलाइन फॉर्म आप कैसे भर पाएंगे, पूरा A to Z step by step process आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। इसलिए दोस्तों आपको वीडियो में अंतिम तक बने रहना है, सारा प्रोसेस आपको बताया जाएगा। चलिए इससे पहले इसका संक्षिप्त जानकारी आपको दे देते हैं। इसमें दोस्तों यहाँ पर इसका ऑनलाइन फॉर्म आप देख पाएंगे 5/7/2023 दिन बुधवार से ही स्टार्ट हो गया है और दोस्तों ये 30/7/2023 शनिवार तक आप इसमें फॉर्म भर पाएंगे। इसके बाद दोस्तों इसमें त्रुटि सुधार के लिए आपको 31/7/2023 से 2/8/2023 तक समय दिया जाएगा। इसके बाद दोस्तों इसका एग्जाम के लिए एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा, फिर एग्जाम कंडक्ट कराएगा। हालांकि दोस्तों इन सभी की जानकारी आपको समय समय पर हम देते रहेंगे, इसलिए दोस्तों अगर आप चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा और वीडियो को आगे शेयर भी कीजिएगा। चलिए अब आप इसमें फॉर्म कैसे भर पाएंगे इसके बारे में आपको बताते हैं। तो दोस्तों इसका ऑनलाइन फॉर्म भरने के लिए सिंपली से आपको गूगल पे आ जाना है या फिर दोस्तों कोई सा भी एक ब्राउज़र ओपन कर लेना है। इसके बाद दोस्तों सिंपल से आपको यहाँ पर CG Vyapam search कर लेना है। फिर दोस्तों आपके सामने इस प्रकार से पेज आएगा। फिर दोस्तों सबसे टॉप में आपको देख लेना है यहाँ पर CG Vyapam cgstate.gov.in लिखा रहेगा। सिंपली से दोस्तों आपको व्यापम पे क्लिक कर लेना है। इसके बाद दोस्तों आप व्यापम की ऑफिशियल साइट पर आ जाते हैं। अब दोस्तों सिंपली से आपको स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे आ जाना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा ऑनलाइन एप्लीकेशंस का ऑप्शन रेड कलर में। तो सिंपली से दोस्तों आपको ऑनलाइन एप्लीकेशंस के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। इसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार से फिर से एक न्यू पेज ओपन होकर आ जाता है। अब दोस्तों आपको स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे की ओर आ जाना है। फिर दोस्तों आपको यहाँ से चेक कर लेना है, यहाँ पर सुपरवाइजर खाली सीधी भर्ती और परिसीमित सीधी भर्ती रिक्वायरमेंट का यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है। तो सिंपली से दोस्तों अब आपको इसी में क्लिक कर लेना है। इसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक न्यू पेज ओपन होकर आ जाता है यूजर लॉगिन वाला। तो दोस्तों अब आपको इसमें फॉर्म भरने के लिए आपको यहाँ से लॉगिन करना होगा। तो दोस्तों अगर आपने व्यापम पर एक बार रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं तो आपको फिर से रजिस्ट्रेशन करने की आवश्यकता नहीं है। आपको अपने यूज़र आईडी, मोबाइल नंबर और पासवर्ड से आपको लॉगिन कर लेना होगा। लेकिन दोस्तों अगर आप पहली बार इसमें फॉर्म भर रहे हैं तो आपको न्यू रजिस्ट्रेशन करना होगा। तो न्यू रजिस्ट्रेशन करने के लिए दोस्तों आपको सिंपली से न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक कर लेना है। इसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक न्यू पेज ओपन होकर आ जाता है। अब दोस्तों आपको रजिस्ट्रेशन करने के लिए सिंपल से सबसे पहले तो यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना होगा। इसके बाद यहाँ पर आपको फर्स्ट नेम, फिर मिडल नेम और लास्ट नेम डालना होगा। तो फर्स्ट नेम, मिडल नेम और लास्ट नेम ये आप अपने मार्कशीट के अनुसार डाल सकते हैं। चलिए आपको एग्जांपल के तौर पर बताते हैं। आपका नाम पायल साहू है तो फर्स्ट नेम में आपको पायल डालना है और लास्ट नेम में आपको साहू डालना है। लेकिन अगर नाम आपका ओनली पायल है तो यहाँ पर फर्स्ट नेम बस डालना है, मिडल नेम और लास्ट नेम आप छोड़ सकते हैं। तो कुछ इस प्रकार से दोस्तों आप अपना मोबाइल नंबर, फर्स्ट नेम और लास्ट नेम सभी डाल लेते हैं। इसके बाद दोस्तों सिंपली से आपको गेट OTP के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है।
गेट OTP के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे दोस्तों, उसके बाद थोड़ी देर वेट करना है। इसके बाद दोस्तों आपके मोबाइल नंबर पे 6 डिजिट का OTP भेज दिया जाता है, 6 डिजिट या 4 डिजिट का आएगा। तो सिंपली से दोस्तों आपको यहाँ पास उसे इंटर कर देना है। तो कुछ इस प्रकार से दोस्तों आप OTP inter कर लेते हैं। इसके बाद दोस्तों सिंपली से आपको सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना होगा। सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं दोस्तों, इसके बाद आपको थोड़ी देर वेट कर लेना होगा। इसके बाद दोस्तों आपके सामने इस प्रकार से पासवर्ड वाला ऑप्शन आ जाते हैं। तो दोस्तों अब यहाँ से आपको अपना पासवर्ड क्रिएट करना होगा। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले आपको पासवर्ड बनाना होगा एक, उसके बाद दोस्तों उसी पासवर्ड को यहाँ पर कंफर्म पासवर्ड पे इंटर कर देना होगा। तो दोस्तों ये पासवर्ड आप अपने अनुसार बना सकते हैं। इसके बाद दोस्तों आप आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पास आपको आपका बेसिक जानकारी देखने को मिल जाएगा, जिसमें दोस्तों यहाँ पास आप अभी अपना नाम डाले रहेंगे वो नाम आपको देखने को मिल जाएगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ से आपको अपना रिलेटिव टाइप, यहाँ पर रिश्तेदार का प्रकार सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर दो ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं आपको, फादर या हस्बैंड। तो दोनों में से दोस्तों आप कोई सा भी एक सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पास ऑप्शन पूछा जाता है आपके पास रिलेटिव नेम का। तो दोस्तों यहाँ पर रिलेटिव नेम में अगर आप यहाँ पर फादर सिलेक्ट किए रहेंगे तो यहाँ पर रिलेटिव नेम फादर डालना है, और यहाँ पास अगर आप हस्बैंड सिलेक्ट किए रहेंगे तो यहाँ पास आपको हस्बैंड का नाम आपका डालना होगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पास आपको अपने मदर के नेम डाल देना होगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ से आपको जेंडर लिंग यहाँ पर सिलेक्ट करना होगा, जिसमें दोस्तों मेल फीमेल जो भी है वो आपको यहाँ से सिलेक्ट करना होगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पास ऑप्शन पूछा जाता है डेट ऑफ बर्थ का, तो यहाँ से दोस्तों आपको अपना डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट कर लेना होगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर पूछा जाता है छत्तीसगढ़ निवासी के बारे में, तो यहाँ से दोस्तों सिंपली से आपको यस पे क्लिक कर देना होगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर पूछा जाता है फैमिली ईयरली इनकम, पारिवारिक वार्षिक आय। तो दोस्तों आपका पारिवारिक वार्षिक आय कितना है वो आप अपने आय प्रमाण पत्र होता है उसके अनुसार दोस्तों आप इसमें फिल कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों अब यहाँ से आपको अपना फोटो और सिग्नेचर अपलोड करना होगा, जिसमें दोस्तों यहाँ पर बता दिया गया, देख पाएंगे यहाँ पर फोटो सिग्नेचर का साइज 20 से 100 KB के बीच में होना चाहिए और JPEG या PNG में होना चाहिए, तभी ये अपलोड होगा। तो सिंपली से दोस्तों अब आपको अपलोड करने के लिए यहाँ पास आपको देखने को मिलेगा फोटो के नीचे में यहाँ पर चूज फाइल का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। तो सिंपली से दोस्तों आपको चूज फाइल पर क्लिक कर लेना है। इसके बाद दोस्तों आपके सामने इस प्रकार से ऑप्शन आ जाएंगे। अब दोस्तों आपको अपने मोबाइल के फाइल में चले जाना है। इसके बाद दोस्तों जहाँ पास आपने फोटो रखा है सिंपली से दोस्तों उस फोटो को आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद दोस्तों सिंपली से फोटो यहाँ पर सिलेक्ट होता है तो यहाँ पास दोस्तों आपको इस प्रकार के ऑप्शन देखने को मिलेंगे। अब दोस्तों सिंपली से आपको जो फर्स्ट नंबर पे अपलोड का ऑप्शन आ रहा है उसे आपको दोस्तों क्लिक कर लेना है। इसमें दोस्तों आप जैसे ही क्लिक कर लेते हैं इसके बाद दोस्तों आपको थोड़ी देर वेट कर लेना है। फिर दोस्तों यहाँ पास आप आगे बढ़ेंगे तो आपको देखने को मिलेगा आपका फोटो यहाँ पास कुछ इस प्रकार से अपलोड होकर आ जाएगा। अब सेम दोस्तों इसी प्रोसेस को फॉलो करते हुए यहाँ पर साइन के नीचे में जो चूज फाइल का ऑप्शन दिया गया है इसमें दोस्तों आपको क्लिक कर लेना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ से आपको अपना सिग्नेचर भी अपलोड कर लेना है। सिंपली से दोस्तों आपका सिग्नेचर कुछ इस प्रकार से आ जाता है। इसके बाद दोस्तों सेकंड नंबर पे जो अपलोड का ऑप्शन है इसे दोस्तों आपको क्लिक कर लेना है। इसमें दोस्तों आप क्लिक करते हैं इसके बाद दोस्तों यहाँ पास आपको देखने को मिलेगा आपका फोटो भी कुछ इस प्रकार से अपलोड होकर आ जाता है और सेम इसी प्रकार से दोस्तों आपका सिग्नेचर भी अपलोड होकर आ जाता है। तो कुछ इस प्रकार से दोस्तों आपको अपना फोटो और सिग्नेचर अपलोड करना होगा। इसके बाद दोस्तों अब आपको आगे बढ़ जाना होगा। अब दोस्तों यहाँ पास आपको देखने को मिलेगा पर्सनल विद डिसेबिलिटी, क्या आप दिव्यांग है पूछा जाता है। तो यहाँ से दोस्तों अगर आप दिव्यांग रहेंगे तो यस सिलेक्ट करना है, अन्यथा नो रहने देना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपने अदर इन्फॉर्मेशन अन्य जानकारी देना होगा, जिसमें दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर नेशनैलिटी पूछा जाता है, नागरिकता। तो यहाँ से दोस्तों आपको इंडियन सिलेक्ट करना होगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर कैटेगरी पूछा जाता है, तो दोस्तों यहाँ से कैटेगरी में दोस्तों आपको जनरल, SC, ST, OBC जो भी है वो आपको सिलेक्ट करना होगा। ध्यान रखेंगे यहाँ पर OBC पे दो ऑप्शन आते हैं। तो मान लीजिए आपका फैमिली का ईयरली इनकम यहाँ पर 8 लाख रुपए से कम है तो आपको यहाँ पर OBC non creamy layer select करना होगा, अन्यथा दोस्तों यहाँ पर क्रीमी लेयर आप सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों अब यहाँ पास पूछा जाता है आपका डिस्ट्रिक्ट डोमिसाइल, स्थानीय जिला निवासी, आप किस जिले के स्थानीय निवासी है वो आपको सिंपली से यहाँ से सिलेक्ट कर लेना होगा। तो ये दोस्तों आप देखकर सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पास ऑप्शंस पूछा जाता है मैरिटल स्टेटस, अगर आप विवाहित है तो विवाहित सिलेक्ट करेंगे, अन्यथा यहाँ पर अनमेरिड सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पास पूछा जाता है यहाँ पर ईमेल आईडी के बारे में, तो यहाँ पर दोस्तों आपको अपना ईमेल आईडी इंटर कर देना होगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पास आपको अपना वर्तमान पता प्रेजेंट एड्रेस के बारे में पूछा जाता है, तो यहाँ से दोस्तों आपको अपना हाउस नंबर डाल देना है। फिर दोस्तों यहाँ पर स्ट्रीट नेम, अपने गली या मोहल्ले का क्या नाम है, कौन सा पारा है वो आपको डाल देना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर सिटी या विलेज, अपने गांव या शहर का क्या नाम है वो आपको डाल देना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर स्टेट पूछा जाता है, तो यहाँ से दोस्तों सिंपली से आपको छत्तीसगढ़ सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद दोस्तों अब यहाँ पर पूछा जाता है आपके जिले के बारे में, तो यहाँ से दोस्तों आपको अपना जो भी जिले में आप आते हैं वो जिला दोस्तों सिंपली से आपको सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपना पिन कोड इंटर कर देना होगा, तो जो भी दोस्तों आपका पिन कोड है वो आप यहाँ से अपने एरिया का पिन कोड डाल देंगे। इसके बाद दोस्तों अब यहाँ से आपको अपना स्थायी पता डालना होगा, जो कि दोस्तों यहाँ पर आपका प्रेजेंट एड्रेस के समान ही है। तो दोस्तों आपको इसे फिल करने की ज़रूरत नहीं है, नहीं तो दोस्तों आपका अलग अलग है। तो यहाँ पर आप देखेंगे सेम उसी प्रकार से पूछा जाता है हाउस नंबर, स्ट्रीट, विलेज और यहाँ पर राज्य और आपके जो भी पिन कोड है वो सारा चीज़ पूछा जाता है, तो ये आपको फिल कर देना है अगर अलग अलग है तो। लेकिन दोस्तों अगर आपका प्रेजेंट एड्रेस और यहाँ पर जो स्थायी पता दोनों समान है तो सिंपली से दोस्तों यहाँ पर आपको इस बॉक्स में क्लिक कर देना होगा। इसके बाद दोस्तों ऑटोमेटिक ये फिल होकर आ जाएगा। इसके बाद दोस्तों अब ये सारा चीज़ आप भर लेते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पास आपका ऑप्शन आता है डिक्लेरेशन, घोषणा का। तो दोस्तों ये जो घोषणा दिया गया है इसे आपको अच्छे से रीड कर लेना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पास I agree पे दोस्तों सिंपली से आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पास आपको एक कैप्चा कोड देखने को मिल जाएगा। मान लीजिए दोस्तों ये कैप्चा कोड नहीं आता तो दोस्तों आपको इस वाले जो लास्ट ग्रीन कलर में दिया गया है उसमें आपको क्लिक कर लेना है। इसमें क्लिक करेंगे दोस्तों इसके बाद पेज यहाँ पर रिफ्रेश होगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा यहाँ पर कैप्चा कोड शो हो रहा है। तो सिंपली से दोस्तों अब इस कैप्चा कोड को यहाँ पर आपको इंटर कर देना है। इसके बाद दोस्तों कुछ इस प्रकार से आप ये कैप्चा कोड भी इंटर कर लेते हैं। फिर दोस्तों आपको सिंपली से सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। लेकिन दोस्तों आपको सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करने से पहले आपको एक बार चेक कर लेना होगा यहाँ पास आपने जितने भी डिटेल भरे वो सारा डिटेल सही है कि नहीं। अगर दोस्तों इसमें कोई त्रुटि पाया जाता है तो आपको सिंपली से पहले इसे सुधार कर लेना है। इसके बाद दोस्तों आपको इसमें सबमिट पे क्लिक कर लेना होगा। तो दोस्तों यहाँ पास हमने जितने भी डिटेल डाली है वो सब हमने चेक कर ली है, यहाँ पर सारा चीज़ यहाँ पर हमारा सही है। तो अब दोस्तों सिंपली से हम यहाँ पर सिंपली से सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर लेते हैं। तो दोस्तों आप जैसे ही सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे इसके बाद दोस्तों आपके सामने इस प्रकार से आपको देखने को मिलेगा आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो जाता है। और यहाँ पर दोस्तों कैंडिडेट इनरोलमेंट फॉर्म आपको देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों इस कैंडिडेट इनरोलमेंट फॉर्म में आपने यहाँ पर जो भी डिटेल भरी थी उसमें दोस्तों यहाँ पर आपको कैंडिडेट का यहाँ पर इनरोलमेंट नंबर, कैंडिडेट नेम देखने को मिलेगा, रिलेटिव नेम देखने को मिलेगा, यहाँ पर mobile number, date of birth, ये सारा चीज़ देखने को मिलेगा। तो दोस्तों ये आपको सुरक्षित रूप से अच्छे से रख लेना है, या फिर दोस्तों आपको प्रिंट इनरोलमेंट डिटेल पे क्लिक करके दोस्तों इसे अपने मोबाइल से फॉर्म भर रहे तो इसे PDF form में सेव करके रख सकते हैं, या फिर दोस्तों इसे आप स्क्रीनशॉट लेकर रख लीजिएगा, ये आगे भविष्य तो दोस्तों इसे आपको अच्छे से सुरक्षित रूप से रख लेना है, क्योंकि दोस्तों ये आगे आपका काम आने वाला है। अब दोस्तों आपको अपना फॉर्म भरने के लिए आगे का प्रोसेस करने के लिए सिंपल से दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा go to user login panel का ऑप्शन, तो पेज का ऑप्शन, तो सिंपली से दोस्तों आपको इसी में क्लिक कर लेना होगा। इसके बाद दोस्तों कुछ इस प्रकार से आप लॉगिन वाले पेज में रिडायरेक्ट हो जाते हैं। अब दोस्तों यहाँ से आपको आगे का प्रोसेस करने के लिए लॉगिन करना होगा। तो लॉगिन करने के लिए दोस्तों यहाँ पास आपको अपना जो अभी मोबाइल नंबर डाले थे तो वो मोबाइल नंबर आपको यहाँ पास डाल देना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ से आपको अपना जो पासवर्ड क्रिएट किए थे वो पासवर्ड दोस्तों आपको यहाँ पास डाल देना है।
तो कुछ इस
इस प्रकार से दोस्तों आप अपना मोबाइल नंबर भी डाल लेते हैं और पासवर्ड भी डाल लेते हैं। इसके बाद दोस्तों सिंपली से आपको लॉगिन के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना होगा। लॉगिन के ऑप्शन पर दोस्तों आप जैसे ही क्लिक करते हैं इसके बाद दोस्तों आपके सामने इस प्रकार से ऑप्शंस आ जाते हैं। अब इसके बाद दोस्तों अब आपको अपना आगे का फॉर्म फिल करने के लिए दोस्तों यहाँ पास आपको देखने को मिलेगा अप्लाई का ऑप्शन आ रहा है। तो दोस्तों अगर आप अप्लाई के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो दोस्तों आपको कुछ इस प्रकार से यहाँ पर पॉपअप देखने को मिलेगा, you are not eligible due to your Aadhaar is not verified. तो दोस्तों आपको सबसे पहले तो आपका आधार नंबर वेरीफाइड करना होगा, आधार यहाँ पर लिंक करना होगा। तो सिंपली से दोस्तों आपको ओके पे क्लिक कर लेना होगा। तो दोस्तों आपका फॉर्म यहाँ पर आगे नहीं बढ़ेगा जब तक दोस्तों आप यहाँ पर आधार लिंक नहीं करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा लिंक your आधार का ऑप्शन आ रहा है। तो सिंपली से दोस्तों यहाँ पास क्लिक करके आपको अपना आधार लिंक कर लेना है। आधार लिंक करने के बाद दोस्तों यहाँ पास आपको देखने को मिलेगा दो ऑप्शंस आते हैं इसमें। तो दोस्तों यहाँ पास एक बायोमेट्रिक डिवाइस का आता है और एक आधार का OTP का आता है। तो दोस्तों हम OTP से करने वाले हैं तो यहाँ पास हम क्लिक कर लेते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पास आपको अपना आधार नंबर इंटर कर देना होगा। तो कुछ इस प्रकार से दोस्तों आप अपना आधार नंबर इंटर कर लेते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पास आपको देखने को मिलेगा एक बॉक्स का ऑप्शन। तो सिंपली से दोस्तों इस बॉक्स पे आपको क्लिक कर देना होगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पास आपको देखने को मिलेगा गेट आधार OTP का ऑप्शन। तो सिंपली से दोस्तों आपको इसमें क्लिक कर देना होगा। इसके बाद दोस्तों अब आपके में जो OTP प्राप्त हुआ है आधार से रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर में, वो OTP आपको यहाँ पास एंटर कर देना है। तो कुछ इस प्रकार से दोस्तों आप अपना OTP भी इंटर कर लेते हैं। इसके बाद दोस्तों सिंपली से आपको वेरीफाई OTP के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। वेरीफाई OTP के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं दोस्तों। इसके बाद आपको थोड़ी देर वेट कर लेना है। फिर दोस्तों यहाँ पास आपको देखने को मिलेगा OTP verified successfully. अब सिंपली से दोस्तों आपको ओके पे क्लिक। इसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक न्यू पेज ओपन होकर आ जाएगा, जिसमें दोस्तों यहाँ पास आपको देखने को मिलेगा आधार वेरीफाइड प्रोफाइल, मतलब कि दोस्तों आपका आधार प्रोफाइल से यहाँ पर लिंक हो गया है, वेरीफाई हो गया है।
कर देना है।
तो कुछ इस प्रकार से दोस्तों आपको अपना आधार लिंक भी कर लेना है। साथ ही साथ दोस्तों आधार लिंक कैसे करना है, इसमें दो तरीके हैं। इस पर एक डिटेल वीडियो भी हमने बना रखी है, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक आपको देखने को मिल जाएगा, वहां से देखकर आप दो तरीकों से इसमें आधार लिंक कर सकते हैं। अब दोस्तों आगे का फॉर्म आपको अप्लाई करने के लिए यहाँ पर देखने को मिलेगा पर्यवेक्षक रिक्त पदों पर खुली सीधी परिसीमित भर्ती। तो इसके जस्ट साइड में दोस्तों यहाँ पास अप्लाई का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो सिंपली से दोस्तों आगे का प्रोसेस करने के लिए आपको अप्लाई पे क्लिक कर लेना है। अप्लाई पे दोस्तों आप जैसे ही क्लिक करते हैं इसके बाद दोस्तों आपके सामने इस प्रकार से पेज ओपन होकर आ जाएगा, जिसमें दोस्तों यहाँ पास आपको देखने को मिलेगा ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म के बारे में। यहाँ पर पर्यवेक्षक खुली सीधी भर्ती और परिसीमित सीधी भर्ती के रिक्त पद हेतु। अब दोस्तों आपको यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन दिया गया है, 3 इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन दिए गए, इसे दोस्तों आपको अच्छे से रीड कर लेना है। इसके बाद दोस्तों अब आपको आगे बढ़ जाना है। फिर दोस्तों यहाँ पर सबसे फर्स्ट नंबर पे आपसे पूछा जाता है, ये आप बारीकी से समझिएगा, उसके अनुसार आप सिलेक्शन कीजिएगा। इसमें दोस्तों सबसे पहले पूछा जाता है अपनी अर्हता, अपनी योग्यता के अनुसार आप जिन जिन पदों के लिए परीक्षा देना चाहते हैं कृपया निम्न में उसका चयन करें। तो आपको चलिए सबसे पहले बताते हैं इसमें क्या क्या अर्हताएं हैं और किसका आपको सिलेक्शन करना है। तो दोस्तों इसमें सबसे फर्स्ट नंबर पे यहाँ पर पूछा जाता है सुपरवाइजर खुली सीधी भर्ती के लिए और सेकंड नंबर पे पूछा जाता है सुपरवाइजर परिसीमित सीधी भर्ती के लिए। तो दोस्तों यहाँ पर परिसीमित सीधी भर्ती है, इसके लिए कौन कौन पात्र होंगे? तो दोस्तों यहाँ पर इसके लिए पात्र होंगे, देख पाएंगे नोट में दिया गया है यहाँ पर सुपरवाइजर परिसीमित भर्ती के लिए आपके पास आंगनबाड़ी कार्यकर्ता पद का निरंतर 5 वर्ष का आपके पास अनुभव होना चाहिए, फिर आप परिसीमित खुली भर्ती में यहाँ परिसीमित सीधी भर्ती में आप अप्लाई कर सकते हैं। और साथ ही साथ दोस्तों आपका आंगनबाड़ी कार्यकर्ता के पद पर कार्यरत भी होना चाहिए, फिर आप परिसीमित सीधी भर्ती में आप अप्लाई कर पाएंगे। और दोस्तों इसके लिए आपका 12th पास योग्यता रखा है, आप दोनों के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके पास अनुभव है तो आप परिसीमित सीधी भर्ती में भी और खुली सीधी भर्ती में भी। लेकिन दोस्तों अगर आपके पास अनुभव नहीं है तो दोस्तों आप इसका सिलेक्शन कर सकते हैं यहाँ पर खुली सीधी भर्ती का। इसके लिए दोस्तों आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए, यहाँ पर स्नातक की उपाधि मांगी गई है। दोस्तों इसमें आप बिना अनुभव के भी आप एग्जाम दिला सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों आपको बताना चाहेंगे कि यहाँ पर जो खुली सीधी भर्ती है इसमें भी यहाँ पर 220 पोस्ट है और जो परिसीमित सीधी भर्ती है इसमें भी 220 पोस्ट है। टोटल दोस्तों यहाँ पर 440 पद पर ये भर्ती किया जाना है। तो दोस्तों अगर आप अनुभव रखते हैं तो दोनों में अप्लाई कर पाएंगे और अगर आपके पास अनुभव नहीं है तो यहाँ पर फर्स्ट वाले में आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको दोनों में से कोई एक का यहाँ पर सिलेक्शन कर लेना है। इसके बाद दोस्तों आपको थोड़ी देर वेट कर लेना है। फिर दोस्तों यहाँ पर आपका पूछा जाता है क्या आप आवेदित पद के लिए अपेक्षित अर्हताएँ रखते हैं, तो सिंपली से दोस्तों यहाँ पास यस पे आपको सिंपली से क्लिक कर लेना है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पास आगे बढ़ जाना है। फिर दोस्तों यहाँ पास पूछा जाता है सब डिस्ट्रिक्ट, यहाँ पर आपका तहसील का नेम डाल देना है, जो भी आपका तहसील है, और यहाँ पास आपको अपने पोस्ट ऑफिस का नेम डाल देना है। तो कुछ इस प्रकार से दोस्तों आप अपने तहसील और यहाँ पर पोस्ट ऑफिस का नेम डाल लेते हैं। इसके बाद दोस्तों सिंपली से आपको सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं दोस्तों, इसके बाद आपको थोड़ी देर वेट कर लेना है। इसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार से ऑप्शंस आ जाते हैं, जिसमें दोस्तों जब आपने रजिस्ट्रेशन किए थे तो दोस्तों अपना जो बेसिक इन्फॉर्मेशन डाले थे वो सारी चीज़ आपको अपना नाम वगैरह, हस्बैंड नेम, फादर नेम और अपने माता जी का नाम, सारा चीज़ यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों आपने जो फोटो अपलोड किए थे वो फोटो भी आपका देखने को मिल जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों आपने अदर इन्फॉर्मेशन में जो भी डिटेल भरी थी वो सारा चीज़ आपको देखने को मिल जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों आपका एड्रेस की जानकारी भी यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। अब दोस्तों आपको आगे का प्रोसेस करने के लिए यहाँ से अपना एग्जाम सिटी सिलेक्ट करना है। तो दोस्तों आपको जिस भी सिटी में अपना एग्जाम दिलाना है सिंपली से दोस्तों इस सिटी का यहाँ से सिलेक्शन कर लेना है। यहाँ पर दोस्तों आपको बहुत सारे सिटी का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो जिस सिटी में आप एग्जाम दिलाना चाहेंगे सिंपली से वो सिटी सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर पूछा जाता है अगर आप हैंडीकैप्ड कैंडिडेट है और आपको सहलेखक की आवश्यकता है तो दोस्तों यहाँ से आपको यस पे सिलेक्ट करना है, अन्यथा दोस्तों इसे नो ही रहने दे देना है। इसके बाद दोस्तों अब यहाँ पर पूछा जाता है श्रेणी के बारे में, क्या आप किसी वर्ग या क्लास से संबंधित है। तो दोस्तों आप किसी वर्ग या क्लास से संबंधित होंगे, जैसे कि दोस्तों यहाँ पर स्वतंत्रता सेनानी हो गया, इस प्रकार से यहाँ पर क्लास होता है, उससे अगर आप संबंधित होंगे तो आपको यस पे क्लिक करना है, अन्यथा दोस्तों इसमें भी आपको नो रहने देना है, नो पे क्लिक कर लेना है। इसके बाद दोस्तों आपको थोड़ी देर वेट कर लेना है। फिर दोस्तों यहाँ पर एक डिक्लेरेशन का ऑप्शन आता है, घोषणा का, तो दोस्तों ये आपको अच्छे से रीड कर लेना है। इसके बाद दोस्तों सिंपली से यहाँ पास I agree, मैं सहमत हूँ का ऑप्शन है, तो सिंपली से दोस्तों इसमें आपको क्लिक कर लेना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पास आपको देखने को मिल जाएगा कैप्चा कोड का ऑप्शन। तो दोस्तों ये कैप्चा कोड जिस प्रकार से दिया गया है यहाँ पर कैपिटल स्मॉल लेटर में, सेम उसी प्रकार से दोस्तों यहाँ पास आपको फिल कर देना है। तो कुछ इस प्रकार से दोस्तों यहाँ पास ये कैप्चा कोड भी आप फिल कर लेते हैं। इसके बाद दोस्तों आपको सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना होगा। लेकिन दोस्तों आप सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं इससे पहले दोस्तों आपको एक बार फिर से और चेक कर लेना है आपने जो भी डिटेल भरी है वो सब चीज़ सही है कि नहीं। सभी डिटेल दोस्तों यहाँ पर सही पाया जाता है, तो सिंपली से दोस्तों आपको सबमिट के ऑप्शन पे अब क्लिक कर लेना है। सबमिट के ऑप्शन पे दोस्तों आप जैसे ही क्लिक करते हैं इसके बाद दोस्तों आपके सामने यहाँ पर कुछ इस प्रकार से पॉपअप देखने को मिल जाएगा, जिसमें दोस्तों यहाँ पर बोला जाता है कृपया आवेदन जमा करने के पूर्व आपके द्वारा भरी हुई सभी जानकारी को ध्यानपूर्वक जांच ले और संशोधन कर ले, क्योंकि दोस्तों एक बार जमा हो जाने के बाद आपको संशोधन के लिए यहाँ पर फिर से अवसर नहीं दिया जाता। तो ध्यानपूर्वक दोस्तों आपको चेक करके यहाँ पर संशोधित कर लेना है। तो अब दोस्तों सिंपली से आपको ओके पे क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों एक बार फिर से ऑप्शन दिया जाता है आपको एडिट करने का, तो यहाँ से दोस्तों एक बार और चेक कर लेंगे आप जितने भी डिटेल भरे हैं उसको। इसके बाद दोस्तों यहाँ पास एडिट के ऑप्शन पर जाकर आप एडिट भी कर सकते हैं अगर कोई मिस्टेक रहता है तो, लेकिन दोस्तों कोई मिस्टेक नहीं है तो सिंपली से दोस्तों यहाँ पर कंफर्म एंड सबमिट का जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है इसमें दोस्तों आपको क्लिक कर लेना है। इसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पॉपअप आ जाता है, जिसमें दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा you have successfully submitted the application form, you can check your application status in the dashboard under successful application। तो दोस्तों आपका सक्सेसफुली आपका फॉर्म सबमिट हो गया है। अब दोस्तों सिंपली से आपको कुछ नहीं करना होगा, यहाँ पास ओके का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो दोस्तों आपको ओके पे क्लिक कर लेना है। ओके पे दोस्तों आप जैसे ही क्लिक करते हैं इसके बाद दोस्तों यहाँ पास आप इस वाले डैशबोर्ड में रिडायरेक्ट हो जाते हैं। अब दोस्तों आपका फॉर्म तो सक्सेसफुल भर गया। अब दोस्तों आपको अपना फॉर्म प्रिंट करने के लिए सिंपली से स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे की ओर आ जाना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पास आपको देखने को मिलेगा सक्सेसफुल एप्लीकेशंस का ऑप्शन, तो सिंपली से दोस्तों आपको इसी सक्सेसफुल एप्लीकेशंस के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। इसके बाद दोस्तों आपको स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे आना है। फिर दोस्तों यहाँ पास आपका एग्जाम नेम देखने को मिल जाएगा, यहाँ पर आपका एप्लीकेशन नंबर देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों अब आपको अपना फॉर्म प्रिंट करने के लिए यहाँ पास डाउनलोड के नीचे में सिंपली से प्रिंट का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा, तो दोस्तों आपको इसी प्रिंट के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। इसके बाद दोस्तों आपका यहाँ पर प्रिंट वाला पेज ओपन होकर इसमें आ जाता है। तो दोस्तों कुछ इस प्रकार से आपको यह फॉर्म भरना था, बिल्कुल निःशुल्क है, किसी भी प्रकार का शुल्क नहीं लग रहा है। इस बार आप निःशुल्क ही अपना फॉर्म घर बैठे ही अपने मोबाइल से कुछ इस प्रकार से आप फिल कर सकते हैं, जिसमें दोस्तों यहाँ पर आपके फॉर्म में सारे डिटेल आपको देखने को मिल जाएगा। अब दोस्तों इसे प्रिंट करने के लिए आपको क्या करना होगा या मोबाइल में सेव करने के लिए, तो दोस्तों यहाँ पास आपको किसी भी प्रकार से प्रिंट का पहले ऑप्शन आता था, वो प्रिंट का ऑप्शन नहीं है। तो दोस्तों आपको घबराना नहीं है, इसे सिंपली से सेव करने के लिए या प्रिंट करने के लिए दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा आपके मोबाइल स्क्रीन में यहाँ पर सबसे यहाँ पर टॉप में यहाँ पर 3 डॉट का ऑप्शन। तो सिंपली से दोस्तों इस 3 डॉट पे क्लिक कर लेना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पास आपको देखने को मिलेगा एक ऑप्शन शेयर का ऑप्शन आ रहा है। तो सिंपली से दोस्तों इस शेयर के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर लेना है। इसके बाद दोस्तों बहुत सारे ऑप्शन आ जाते हैं, जिसमें दोस्तों यहाँ पास आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा प्रिंट का ऑप्शन। तो आपके मोबाइल में जहाँ पास भी प्रिंट का ऑप्शन दिया है उसे आपको चेक कर लेना है। इसके बाद दोस्तों सिंपली से आपको प्रिंट के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। इसके बाद दोस्तों आपके मोबाइल में कुछ इस प्रकार से यहाँ पर सेव का ऑप्शन ओपन होकर आ जाता है। तो सिंपली से दोस्तों यहाँ पास जो भी आपके मोबाइल पर जहाँ पास भी सेव का ऑप्शन आता है उस सेव पे दोस्तों आपको सिंपली से क्लिक कर लेना है। इसके बाद दोस्तों कुछ इस प्रकार से आप अपने फॉर्म को सेव भी कर पाएंगे या प्रिंट भी कर पाएंगे। तो दोस्तों कुछ इस प्रकार से आपको फॉर्म फिल करना था, बिल्कुल सरल तरीके से दोस्तों हमने आपको स्टेप बाय स्टेप बताया। उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को एक लाइक कीजिएगा, साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों इस भर्ती से संबंधित जितने भी यहाँ पर अपडेट आते हैं उन सभी अपडेट की जानकारी दोस्तों हम आपको समय समय पर देते रहेंगे। जैसे दोस्तों इसका एग्जाम डेट आता है तो उसकी भी जानकारी देंगे, इसके बाद इसके एडमिट कार्ड की जानकारी, इसके रिजल्ट की जानकारी, इसके चयन प्रक्रिया की जानकारी, सारी जानकारी दोस्तों आपको स्टेप बाय स्टेप हम देते रहेंगे। तो दोस्तों अगर आप चैनल पर नहीं होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों मिलेंगे आपके साथ इसी प्रकार से फिर से एक नए वीडियो लेकर। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, जय हिंद।